गुरुवार को एक ठोस सत्र के बाद घरेलू इक्विटी बैरोमेटर दिन के उच्चतम स्तर के करीब समाप्थ हुआ FONC बैठक में US Fade की नरम नीती ने निवेशकों की भावना को बढ़ावा दिया जिससे प्रमुख इक्विटी सुचकांक व्यापार में नियो ओलटाइम हाई लेवल पर पहुँच गए रुप्या 83.40 प्रती डॉलर के पिछले बंद स्तर के मुकाबले 83.33 प्रती डॉलर पर बंद हुआ अदानी एंटरप्राइजेज ने घोशना की कि अथर्व अडवांस्ट सिस्टम्स एंड टेक्नोलोजीज में उसकी हिस्सेदारी घटकर 56% हो गई है श्री सीमेंट ने क्लिंकर के साथ नवलगड सिमेंट प्लांट चालू किया है एविन्यू सुपर्मार्ट्स ने बिंदया का राजस्थान में एक नया स्टोर खोला है स्टेट बैंक औफ इंडिया कैनपैक ट्रेंड्स में 6.35% हिस्सेदारी का अधिग्रहन करेगी जायडस लाइफ साइन्सेज को साइक्लो फॉस्टिमाइड कैपसूल के लिए USFDA से अंतिम मन्जूरी मिल गई है अधानी एनरजी सल्यूशन्स ने पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी संरेस इंफ्रास्पेस्ट को शामिल किया है टाटा टेक्नोलोजीज ने कोयमबटूर में अपने पहले इनोवेशन सेंटर का उधगाटन किया कॉस्मो फर्स्ट ने मेटलाइजड कैपसिटर ग्रेड बियो पीपी फिल्म लॉंच की राइट्स ने गुयाना देश में एक शाखा कार्याले खुला है जूपिटर वैगन्स ने 4000 बॉक्संस वैगन्स के निर्मान और आपूर्ती के लिए 1617 करोड रुपए का ओर जीता है सिर्मा SGS टेक्नोलोजी ने एक पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कमपनी सिर्मा स्ट्राटेजिक इलेक्ट्रोनिक्स को शामिल किया है कैप्री ग्लोबल कैपिटल ने कमपनी के CCO के रूप में सतीश शिंपी की नियुक्ती की घोशना की एकसाइड इंडस्ट्रीज ने एकसाइड एनर्जी सल्यूशन्स में 100 करोड रुपए का निवेश किया है महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंशियल सर्विसेज ने CCO राजेश वासुदेवन के इस्तीफे की घोशना की एशियन ग्रैनिटो इंडिया ने हैदराबाद में 3000 वर्क फुट के कमपनी डिस्प्ले शोरूं का उधगाटन किया है PCBL फंड जुटाने पर विचार करने के लिए 16 दिसंबर को बोर्ड बैठक आयोज़ित करेगा वार्ड विजार्ड फूर्ड एंड बेवरिजेज ने गुजरात सरकार के साथ समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये है पुडिसा मिनरल्स को बगियाबुरू लौह अयस्त खदानों के संचालन के लिए SPCB का सहमती आदेश प्राप्थ हुआ है T-target rail systems ने QIP issue के जरिए 700 करोड रुपए जुटाए है बिर्ला सॉफ्ट ने additional director के रूप में निधी किलावाला की नियुक्ती को मन्जूरी दे दी है थैंक यू फॉर वाचिंग प्लीज लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब 10 शेर्स